माता दी दोस्तों, Gharelu Khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, हिंदू धर्म शास्त्रों में कार्तिक पूर्णिमा को पवित्रतम तिथियों में से एक माना जाता है। इस दिन का महत्व विभिन्न धार्मिक ग्रंथों में विस्तार से बताया गया है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु के रूप में मत्स्य अवतार का जन्म हुआ था, जो सृष्टि के विनाश और पुनर्सृजन की कथा से जुड़ा है। मान्यता है कि इस दिन किए गए पुण्य कर्मों का फल अन्य दिनों की तुलना में अधिक होता है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कार्तिक पूर्णिमा वाले दिन आपको क्या करना चाहिए और किन चीज़ों को करने से परहेज करना चाहिए। संपूर्ण जानकारी देंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए और Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल बटन को प्रेस कर लेंगे। इससे यह होगा कि आने वाले इसी तरह के सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएंगे। आपको बता दें कि पंचांग के अनुसार साल 2024 में कार्तिक पूर्णिमा 15 नवंबर को मनाया जाएगा। पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 15 नवंबर को प्रातःकाल छह बजकर उन्नीस मिनट से हो रहा है और इसका समापन 16 नवंबर को रात्रि दो बजकर अंठावन मिनट पे रहेगा। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा का जो व्रत है, दीपदान है, वो 15 नवंबर को ही किया जाएगा। आपको बता दें कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन गंगा नदी में स्नान और दीपदान को अत्यधिक पुण्यकारी माना गया है। जो लोग पूरे कार्तिक मास स्नान नहीं कर पाते, वो कार्तिक पूर्णिमा के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर उनको किसी नदी या सरोवर में जाकर स्नान करना चाहिए या गंगा नदी में जाकर। अगर ये संभव ना हो तो घर में ही नहाने के पानी में गंगाजल मिलाकर स्नान करना चाहिए। भगवान शिव के भक्तों के लिए भी यह दिन खास होता है, क्योंकि इसे त्रिपुरारी पूर्णिमा के नाम से जाना जाता है। इस दिन भगवान शिव ने त्रिपुरासुर का वध किया था, जो संसार के लिए एक बड़ा संकट बना हुआ था। इसलिए इस दिन को बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में भी मनाया जाता है। जैसा कि मैंने बताया कि इस दिन गंगा, यमुना और अन्य पवित्र नदियों में स्नान करना अत्यंत पुण्यकारी माना जाता है। कहते हैं कि इस दिन जो व्यक्ति गंगा स्नान करता है उसे सभी पाप धुल जाते हैं और उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। दान का भी विशेष बताया गया है। ब्राह्मणों तथा दीन दुखी निर्धन लोगों को आज अनाज, वस्त्र, धन और अन्य आवश्यक वस्तुओं का दान करने से पापों का नाश होता है और पुण्य की प्राप्ति होती है। दीपदान जो इस दिन का एक प्रमुख कार्य है, अंधकार को दूर करने और जीवन में प्रकाश फैलाने का प्रतीक है। इसे करते समय लोग अपने घरों के पास, मंदिरों में और नदियों के किनारे दीप जलाते हैं। व्रत रखना चाहिए, पूर्णिमा का व्रत, और घर में भगवान सत्यनारायण की कथा करवानी चाहिए। आपको बता दें कि आज आपने व्रत ना भी रखा हो तो आज के दिन आपको भूल कर भी मांस, मदिरा, प्याज, लहसुन, बैंगन, मसूर की दाल का सेवन नहीं करना है। इसके अलावा आज के दिन किसी का अपमान नहीं करना है आपको।
भगवान किस रूप में आपके, भगवान किस रूप में आपके सामने आ जाए कहाँ नहीं जा सकता है। आज के दिन गलती से भी अपने मुंह से अपशब्द न निकालें और न ही किसी का अपमान करें। अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें और सोच समझकर बोलें। कार्तिक पूर्णिमा के दिन को बहुत ही आध्यात्मिक दिन माना गया है। इस दिन सारे देवताओं को प्रसन्न करने के लिए पूजा किया जाता है। इसलिए इस दिन घर में किसी तरह का कलह न करें, लड़ाई झगड़ा न करें और शांति सद्भाव से रहें। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस Gharelu Khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।